नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हमारी भाई IPC की धाराओं की भाई तीसरी क्लास होगी भाई। इससे पहले हमारी दो क्लास कंप्लीट हो चुकी हैं भाई। पहली क्लास में हमने क्या डिस्कस किया था कि जो Haryana police constable है, इसके साथ में सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन IPC की धाराओं से पूछे गए हैं उन सभी को हमने डिस्कस किया था। वहां पे हमने डिस्कस किया था कि भाई धाराओं से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके साथ में जर्नल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और इससे रिलेटेड जो भी अध्याय से हैं वो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी अभी ग्राम सचिव का एग्जाम हुआ है तो अध्याय से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई, ठीक है भाई। इसके बाद जो हमारी सेकंड क्लास हुई थी उसमें हमने डिस्कस किया था कि भाई जितने भी जो अध्याय हैं IPC की कितनी धाराएं हैं भाई, 511 धाराएं हैं और 511 धाराओं का 23 भागों में यानी कि 23 अध्याय में डिवीजन हुआ है। तो 23 के 23 अध्याय कंप्लीट कराए जा चुके हैं भाई। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक मिल जाएगा भाई, दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके चेक करें भाई। आज क्या पढ़ेंगे भाई, आज हम पढ़ेंगे भाई धारा नंबर एक से धारा नंबर एक से धारा नंबर दो सौ निन्यानवे तक जितनी भी इंपॉर्टेंट धाराएं हैं सभी को डिस्कस करेंगे भाई। आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर होगा कि इंपॉर्टेंट धाराएं आपने पढ़ी होंगी, धारा नंबर 300, 302, 304, 307, 309 और 377 तक, ये भी हम पढ़ाएंगे। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये सभी किससे हैं भाई, मानव जाति से रिलेटेड है, यानी कि हत्या, मानव को अगर कोई नुकसान पहुंचाने वाली जो भी धाराएं हैं वो 300 से ही स्टार्ट होती हैं भाई, 299 से स्टार्ट होती हैं, 300 से 377 तक जाती हैं भाई, ठीक है भाई। उनको अगली क्लास में पढ़ेंगे। इससे पहले धारा नंबर एक से 299 तक जितनी भी धाराएं आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं उनको भी आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। आपको धाराओं से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, जैसा कि हमने पहले बताया था भाई। जो भी दोस्त नए आए हैं भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई, और इसके साथ में भाई बेल आइकन भी मिलेगा भाई, उसको भी प्रेस करें, क्योंकि आगे आने वाली क्लासेज की नोटिफिकेशन तभी पहुंचेंगी जब आप सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करेंगे भाई, ठीक है भाई। इससे पहले ये भी बता देते हैं भाई, ग्राम सचिव पटवारी और कनाल पटवारी की 200 ग्राम सचिव के लिए जो इंपॉर्टेंट 280 धाराएं हैं वो भी चैनल के ऊपर अवेलेबल हैं। भूमि रिकॉर्ड से रिलेटेड भी डाटा अवेलेबल है, नहरी पटवारी से रिलेटेड जो आपका अभी एग्जाम होगा भाई ग्राम सचिव का, उसमें बहुत ही स्पेशल सब्जेक्ट कंप्लीट कराया जा चुका है, नीचे पट्टी चल रही है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को चेक कर सकते हैं। शुरुआत करें भाई आज की क्लास की, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धाराएं पढ़ते हैं भाई। देखिए भाई 511 धाराएं, कितनी धाराएं भाई, 511 धाराएं, 23 क्या है भाई, 23 अध्याय हैं। बिल्कुल अच्छे से पढ़ाएंगे भाई, ये जल्दबाजी में कुछ नहीं पढ़ाएंगे। सबसे पहली धारा भाई धारा नंबर चौसठ, बहुत जगह आपने सुना भी होगा भाई धारा नंबर चौसठ क्या है, इससे इसके साथ में दो फैक्ट और बताएंगे भाई। धारा नंबर चौसठ में कहा गया है कि जुर्माना ना देने पर कारावास की का दंडावेश भाई, यानी कि अगर आपके ऊपर को आपने कोई अपराध किया है, भारतीय दंड संहिता क्या है भाई, अगर आप कोई अपराध करते हैं तो आपके लिए भाई दंड रखे गए हैं भाई वहां पे, ठीक है भाई। तो अगर आपके ऊपर कोई भी जुर्माना लगाया गया है, अगर आप उसको जुर्माना या तो जानबूझकर या फिर आप जुर्माना को भाई यानी कि आप सबमिट नहीं कर पाते, यानी कि जुर्माना नहीं दे सकते, तो भाई आपको क्या किया जाएगा, कारावास दिया जाएगा भाई। क्या दिया जाएगा, कारावास दिया जाएगा। IPC की कौन सी धारा के अंतर्गत दिया जाएगा, तो धारा नंबर चौसठ के अंतर्गत दिया जाएगा भाई। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गए होंगे भाई, ठीक है भाई। अगर जुर्माना नहीं देंगे तो क्या होगा, कारावास होगा। कौन सी धारा के अंतर्गत होगा, धारा नंबर चौसठ के अंतर्गत होगा भाई, ठीक है भाई। आगे की तरफ बढ़े भाई, देखिए जुर्माना से रिलेटेड है एक दंड की परिभाषा भी बताएंगे, दंड कितने प्रकार का होता है। अभी धारा नंबर चौवन तिरपन है भाई, वो धारा नंबर छियासठ की तरफ देखिए भाई। देखिए भाई क्या दिया गया है, जुर्माना ना देने पर किस प्रकार का कारावास दिया जाए। अब कारावास भी दो प्रकार के होते हैं भाई, एक में तो क्या है जिसमें भाई मजदूरी कराई जाती है, यानी कि कठोर कारावास होता है, एक सादा कारावास होता है भाई। कारावास भी दो प्रकार के होते हैं, एक कठोर होता है जिसके अंदर भाई जितने भी जो कैदी हैं उनको क्या करना पड़ता है भाई, बहुत परिश्रम करना पड़ता है, फिर उन्हें भाई अपना जुर्माना चुकाना पड़ता है भाई, ठीक है। एक तो होता है कठोर कारावास, एक होता है सादा कारावास भाई। तो भाई जुर्माना अगर आप नहीं देंगे तो कारावास हो जाएगा, और कारावास किस प्रकार का होगा इस बात का डिसीजन कहाँ पे होगा, धारा नंबर छियासठ के अंतर्गत होगा। कितना जुर्माना है उसके हिसाब से भी डिसाइड किया जाता है, ठीक है भाई। लेकिन ये डिसाइड तो वही करेंगे, अपना काम क्या है कि एग्जाम के लिए याद रहे कि किस प्रकार का कारावास दिया जाएगा, कौन सी धारा के अंतर्गत है, तो धारा नंबर छियासठ के अंतर्गत है भाई, ठीक है भाई। कई जगह आपको धाराएं ट्रिक से भी मिलेंगी भाई, लेकिन ट्रिक से आपको ज़्यादा लंबे समय तक यानी कि वो चीज़ें याद नहीं रहती, इसलिए भाई डायरेक्ट पढ़ना यानी कि बेस्ट सॉल्यूशन रहता है। आजकल ट्रिक के के चक्कर में वही एजुकेशन का मतलब एजुकेशन ठप हो गई है, ये हम बता रहे हैं भाई, ठीक है भाई। इसलिए क्या है कि आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ में भाई अगर मान लिया कोई धारा आ गई कल को भाई, आपको भी क्या है भाई, आपका ऊपर भी कोई केस हो जाता है तो आपको धारा याद होगी तो धारा बताएंगे तो ये लगेगा कि आपको नॉलेज है भाई, इस जो सब्जेक्ट की है वो नॉलेज है, तो आपको वही नॉलेज भी ज़रूरी है इस चीज़ की, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही ज़रूरी है भाई। धारा नंबर अड़सठ की तरफ बढ़े भाई, जुर्माना देने पर कारावास का खत्म हो जाना। मान लिया कि आपने जुर्माना नहीं दिया, कौन सी धारा के अंतर्गत भाई, धारा चौसठ के अंतर्गत है। धारा छियासठ के अंतर्गत क्या हुआ भाई, आपको कारावास दे दिया गया। फिर आपको लगे कि भाई नहीं भाई हम जुर्माना दे देंगे तो क्या हो जाएगा, कारावास खत्म हो जाएगा भाई। जुर्माना अगर आप पे कर देंगे तो कारावास खत्म हो जाएगा। कारावास जुर्माना और किस तरीके से दिया जा सकता है भाई, कारावास दिया जाएगा, कठोर कारावास दे दिया जाए भाई आपको।
कठोर कारावास दे दिया जाए, आपके पैसे भी होते हैं, आप जो काम करेंगे उसके पैसे भी होंगे। जिस दिन वो भाई आपका जुर्माना कंप्लीट हो जाएगा उस दिन आपको कारावास से मुक्त कर दिया जाएगा भाई। यही प्रोसेस होती है भाई, ठीक है भाई। वहाँ भी आपको भाई मेहनत के पैसे मिलते हैं धारा नंबर अड़सठ के अंतर्गत भाई, ठीक है भाई। क्लियर हो गया भाई, आगे की तरफ बढ़े भाई। इसके बाद भाई एक धारा है, धारा नंबर तिरपन भाई। धारा नंबर तिरपन अब बता देते हैं। धारा नंबर तिरपन में कहा गया भाई दंड भाई। अब तिरपन से पहले की धाराएं क्यों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि पहले में तो क्या दिया गया है, इंट्रोडक्शन दिया गया है, और दूसरे में क्या दिया गया है कि भाई आपके किस प्रकार के स्पष्टीकरण दिया गया है, जर्नल एक्सप्लेनेशन दी गई है, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अध्याय नंबर तीन से स्टार्ट होते हैं भाई। अब यहाँ पे लिखिए भाई, एक है धारा नंबर तिरपन भाई। क्या है भाई, धारा नंबर तिरपन भाई। धारा नंबर तिरपन में क्या है भाई, दंड है। दंड के बारे में बताया गया, दंडों के विषय के बारे में अध्याय नंबर तीन में बताया गया है, जैसे हमने लास्ट क्लास में बताया है। वो लास्ट क्लास बाद में देखना, पहले इसको कंप्लीट करें भाई, ठीक है भाई। दंड कितने, दंड कैसे हो सकता है भाई? अगर आपके ऊपर भाई कोई भी मतलब आपके ऊपर आप क्रिमिनल पाए जाते हैं या फिर आप कोई अपराध करते हैं तो कितने प्रकार के भाई दंड हो सकते हैं। एक हो सकता है मृत्यु दंड दे दिया जाए भाई आपको। इसके साथ में भाई आपको क्या दिया जाए, कारावास दिया जाए भाई। कारावास उम्र भर का भी कारावास दिया जा सकता है। कारावास में भी सादा कारावास और कठोर कारावास दिए जा सकते हैं। इसके साथ में आपके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो इतने प्रकार के दंड हो सकते हैं। यही चीज़ होती है भाई, या तो पैसे जुर्माना लगा दो, या फिर जेल के अंदर डाल दो, या फिर अपने मृत्यु दंड दे दो। इतने ही अपरा-, इतने प्रकार के अपराध हो सकते हैं, इससे ज़्यादा क्या होंगे भाई, अपराध नहीं भाई, यानी कि उसके लिए दंड है भाई। तो धारा नंबर तिरपन में किसकी बात हुई है, दंडों की बात हुई है। किसकी बात हुई है भाई, दंडों की बात हुई है। आगे की तरफ बढ़े भाई, चौसठ, छियासठ, अड़सठ, बिल्कुल याद रख लो भाई, बिल्कुल याद रख लो। चौसठ, छियासठ और अड़सठ तीनों क्या है, जुर्माने से रिलेटेड हैं। आ जाओ भाई धारा नंबर अस्सी। धारा नंबर अस्सी बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। अभी एक उत्तराखंड का एग्जाम हुआ था पुलिस का, उसके अंदर भाई ये धारा पूछी गई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट, सभी धाराएं बहुत अच्छे तरीके से चूज की गई हैं भाई, ठीक है। विधि पूर्ण कार्य करने में दुर्घटना, अगर आप विधि के साथ, विधि मतलब कानून के साथ, अगर आपके पास कोई दुर्घटना हो जाती है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है, भूल से हो जाता है, आप करना नहीं चाहते थे लेकिन कानूनी तरीके से किया गया है भाई वो, तो उसके ऊपर भाई आपको अपराधी नहीं माना जाएगा भाई। ये तो होता है भाई, जांच होती है, जांच में अगर आपका ये पता चले कि आपके पास भाई बाई मिस्टेक हुआ है, एक्सीडेंट भी बाई मिस्टेक हुआ है, अगर मान लिया कि आपके पास एक्सीडेंट हो जाता है लेकिन आपके पास लाइसेंस नहीं है, तो क्या होगा, वो विधिपूर्ण नहीं होगा भाई, विधिपूर्ण नहीं होगा। आपके पास लाइसेंस भी है लेकिन आपके पास भूल हो जाती है, तो क्या होता है कि भाई आपको अपराधी नहीं माना जाएगा। इसकी बात कौन सी IPC की कौन सी धारा में हुई है? धारा नंबर 80 में हुई है। कौन सी धारा में हुई है भाई? धारा नंबर 80 में हुई है। आगे की तरफ बढ़े भाई, हाँ, इसको बहुत इंपॉर्टेंट धारा है भाई, ये भी आप याद रखेंगे भाई। अब ये धाराएं सभी एक से लेकर दो सौ निन्यानवे तक का आपको कहीं पे नहीं मिलेंगी। ये पर्पज यही है ताकि आपको पहले ये धाराएं कराई जाए, फिर 300 वाली धारा कराई जाए। 25 इंपॉर्टेंट धाराएं हैं भाई 300 की रेंज में, 300 से तीन सौ सतहत्तर तक 25 इंपॉर्टेंट धाराएं कराएंगे, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा भाई। धारा नंबर 120 क्या है भाई? आपराधिक षड्यंत्र की रचना। अगर आप कोई अपराध करना चाहते हैं, उसके लिए षड्यंत्र रच रहे हैं कि भाई आपने कोई षड्यंत्र रचा, क्या वो आपराधिक षड्यंत्र की परिभाषा में आता है या नहीं आता है, इसकी बात कहां पे हुई है? 120 क में हुई है। अगर मान लिया कि आपने आपराधिक षड्यंत्र आपके ऊपर भाई साबित हो जाता है, आपके ऊपर साबित हो जाता है, तो उसके लिए क्या होगा भाई? दंड दिया जाएगा। षड्यंत्र रचेंगे तो दंड होगा भाई। कौन सी धारा में? 120 ख में। 120 क में षड्यंत्र की परिभाषा, 120 ख में परिभाषा यानी कि षड्यंत्र के लिए क्या दिया जाएगा? दंड दिया जाएगा भाई। ठीक है भाई, ये 120 ख हो गया भाई। इसके बाद भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट धारा है 124 क। 124 क क्या लिखा गया है भाई? राजद्रोह के बारे में लिखा गया है। राजद्रोह, वैसे आजकल ये क्या है भाई, आपको बता देते हैं, राजद्रोह की जो डेफिनेशन होती थी पहले, जब अंग्रेजों के टाइम में क्या होता था कि जब इंडियन क्या करते थे भाई, प्रोटेस्ट करते थे, तो वहां पे इस धारा को बनाया गया था भाई। यानी कि यानी कि किसी भी आंदोलन को रोकने के लिए राजद्रोह की भाई ये IPC की धारा डाली गई थी। आज के टाइम ये कह रहे हैं कि भाई राजद्रोह को खत्म किया जाए भाई। खत्म क्यों किया जाए? अगर मान लिया कि कोई व्यक्ति प्रोटेस्ट कर रहा है स्वतंत्रता के लिए भाई, जैसे कि फिलहाल अगर कोई सरकार कोई कानून लेके आती है उसके खिलाफ भाई हम प्रोटेस्ट करते हैं, तो हमारे ऊपर राजद्रोह का भाई हम राज्य के खिलाफ हो गए भाई, राजद्रोह की धारा ना लग जाए भाई, इसके लिए क्या है कि भाई इसको ख़त्म किया जाए भाई। अंग्रेजों ने स्टार्ट की थी, आज के टाइम भी इसको ख़त्म करने के लिए मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी इसके ऊपर कार्य नहीं हुआ है भाई। ठीक है, राजद्रोह की धारा है भाई IPC में, और कौन सी धारा है 124 का है, अपने माइंड के अंदर सेट कर लो भाई। ये धारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है 124 का भाई, 124 का। सभी धाराएं याद नहीं रखनी भाई, क्योंकि क्वेश्चन क्या है, अभी तक तो जो क्वेश्चन आते हैं एक या दो क्वेश्चन आते थे, लेकिन अभी ग्राम सेवक का एग्जाम हुआ, वहां से क्या हो गया कि भाई Hssc धाराओं के ऊपर ज्यादा फोकस करने लग गया भाई। तो अब आपका पता नहीं कि भाई पुलिस के एग्जाम में पांच क्वेश्चन भी आ जाएं, छह क्वेश्चन भी आ जाएं, या फिर दो क्वेश्चन भी आ जाएं भाई, ये Hssc के ऊपर डिपेंड करता है। इसलिए आप क्या करें, आप सभी सभी धाराएं ना पढ़ें भाई, जो भी इंपॉर्टेंट हम बताएंगे उन सभी धाराओं को पढ़ें भाई। ठीक है, आगे की तरफ बढ़े भाई, एक सौ चौबीस का एक सौ इक्कीस भाई, एक सौ इक्कीस क्या है कि यहां से एक अध्याय स्टार्ट होता था, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि भाई भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करना या फिर युद्ध करने का प्रयत्न करना। भाई अगर आप कोई ऐसा षड्यंत्र रच रहे हैं जिससे भारत सरकार के खिलाफ युद्ध करने की सोच रहे हैं नीचे नीचे, अगर आपके ऊपर वो साबित हो जाता है कि आप भाई युद्ध करना चाहते हैं, तो वो कौन सी IPC की इंडियन पेनल कोड, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा में दिया गया है, तो धारा नंबर 121 में दिया गया है, 121 में दिया गया है भाई। आगे की तरफ बढ़े भाई, अब भाई जो धारा है हमारी है धारा नंबर 130 भाई, 130। सभी धाराएं ऐसी हैं जो कि आपको ना तो हमने इतना भाई कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बता रहे कि भाई ऐसी धाराएं आ जाएगी, ऐसे ऐसे वर्ड यूज होते हैं भाई धारा के अंदर जिन वर्डों को भाई आपको कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। इजी वे से आपको बताई जा रही हैं भाई सभी धाराएं, ठीक है। अब डेली लाइफ में, अब ये बात बताइए, ये आपको भाई डेली लाइफ में दिख, देखने को मिलती है भाई। अब देखिए भाई, अगर कोई कैदी है, अगर अब किसी को भी सजा हो जाती है, अब कैदी क्या हो जाए भाई, कैदी यानी कि जेल से भाग जाता है भाई, ठीक है। तो कैदी अगर जेल से निकल के भाग जाता है और आपका वो दोस्त है भाई, तो आप क्या करेंगे, अपने घर में पनाह दे देंगे भाई। पुलिस उसको ढूंढ रही है, आप उसको पनाह दे रहे हैं। अगर आप, अगर कैदी को आपके घर से पकड़ा गया तो फिर क्या होगा, आपके ऊपर भी कार्रवाई होगी भाई। आपने क्या किया है सरकारी काम में भाई बाधा डालने या फिर यानी कि कैदी के लिए जो बाधा डालने की बात कौन सी धारा में हुई है, 130। कैदी को निकाल कर भागने में सहायता देना, उसे छुड़ाना या आपको छुड़ाना चा-, छुड़ाना चाहते हैं, जैसे पुरानी फिल्मों में होता था कि भाई एक्टर है अपने भाई दूसरे साथी को भी छुड़ा के लेके आता है, तो उसी प्रकार अगर ऐसा कार्य करते हैं या फिर श्रय अपने घर में श्रय देते हैं तो कौन सी धारा के अंतर्गत आपके ऊपर कार्रवाई होगी, धारा नंबर 130 के तहत इसके ऊपर कार्रवाई होगी भाई। उम्मीद करते हैं ये धाराएं आपको समझ में आई होंगी। और आगे की तरफ बढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग धाराएं पढ़ते हैं। धारा नंबर 144 के बारे में सुना होगा, लेकिन एक डिफरेंस आज हम आपको बताएंगे। धारा 144 यहाँ पे IPC की धारा अलग है, सीआरपीसी की धारा अलग है। जो हम कहते हैं कि भाई चार से आदमी इकट्ठे, चार से ज़्यादा आदमी वही एक जगह इकट्ठे नहीं होने चाहिए, वो सीआरपीसी की धारा है, ना कि IPC की धारा है भाई, ठीक है। सीआर IPC की धाराएं पुलिस के लिए हैं, सीआरपीसी जजों के लिए होती हैं भाई, जिनके ऊपर जजमेंट सुनाए जाते हैं भाई। उम्मीद करते हैं सब चीज़ें क्लियर होंगी, धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को भी शेयर जरूर करें भाई। जो भी दोस्त आए हैं चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करेंगे भाई। इसके साथ में अपने दोस्तों को भी बताएंगे कि अगर आप धारा पढ़ना चाहते हैं तो भाई हमारे चैनल First Sight Education पर विजिट करें, वहाँ पे आपको धाराओं से रिलेटेड चाहे पंचायती राज की धाराएं हैं 280 या फिर IPC की धाराएं हैं, सब कुछ कंटेंट आपको मिलेगा भाई, पटवारी का भी मिलेगा, नहरी पटवारी का भी बेस्ट कंटेंट स्पेशल सब्जेक्ट का मिलेगा, हरियाणा जीके भी मिलेगी, सब चीज़ें बताते हैं भाई। इसके साथ में भाई एक इन्फॉर्मेशन और है कि भाई हरियाणा पुलिस के लिए, अभी हरियाणा पुलिस के पेपर आ रहे हैं भाई, हरियाणा पुलिस के लिए क्या भाई एडवांस मैथ की क्लासेज के जो लेक्चर हैं वो रिकॉर्ड हो रहे हैं। एक नए टीचर हैं भाई जो हमारे चैनल के ऊपर पढ़ाएंगे, रोहतास सर, वो भाई वो क्लास लेके आएंगे भाई, ठीक है। उम्मीद है कि आपको आज या कल में क्लास मिल जानी चाहिए, प्रोबेबिलिटी की क्लास होगी भाई, ठीक है। चलो भाई आगे की तरफ बढ़ते हैं भाई। आइए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि भाई धारा नंबर 141 भाई, तो 141 में क्या दिया गया है, विधि विरुद्ध जनसमूह, यानी कि भाई कानून के खिलाफ जाकर अगर आप कोई जनसमूह इकट्ठा करते हैं तो उसकी बात कहाँ पे हुई है, धारा नंबर 141 में हुई है भाई, ठीक है भाई। आगे की तरफ बढ़े तो भाई एक है धारा नंबर 144 भाई, धारा नंबर 144। वैसे जो 144 धारा जो हम सुनते हैं वो धारा किसके लिए है भाई, वो सीआरपीसी की, की धारा भाई, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की धारा है भाई। उसमें कहा गया है कि भाई दो या दो से चार से ज़्यादा, दो नहीं भाई चार से ज़्यादा व्यक्ति एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते, लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो करना है भाई। उस लॉ एंड ऑर्डर को बनाने के लिए ये धारा लगाई जाती है भाई। कौन लगाता है, या तो एसडीएम लगाता है या डीएम लगाता है या फिर को और कोई अधिकारी जो कि सरकार जिसको निर्देश दे वो इस धारा को लगा सकते हैं भाई। लेकिन यहाँ पे देखिए भाई धारा नंबर 144 ये IPC की धारा है, वो सीआरपीसी की धारा है। पढ़ाएंगे भाई सीआरपीसी के इतिहास के बारे में, IPC के इतिहास के बारे में, इसके साथ में भाई एविडेंस एक्ट के इतिहास के बारे में। ये तीन टॉपिक और बचते हैं जिससे भाई आपके अभी पुलिस के पेपर में ही एविडेंस एक्ट कब लागू हुआ था ये क्वेश्चन पूछा गया था भाई, तो वो भी आपको पढ़ाएंगे। तो क्रिमिनल कोड की भी पढ़ाएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट हैं, IPC की भी पढ़ाएंगे भाई। IPC में विधि के विरुद्ध भीड़ भाई हथियारों के साथ, अगर आप कहीं पे भीड़ इकट्ठी करते हैं और हथियारों के साथ हैं भाई, हथियारों के साथ हैं, तो आपके ऊपर IPC धारा 144 के तहत क्या होता है, आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी भाई, ठीक है। आगे की तरफ बढ़े भाई, 146 में, 146 में अगर आप उपद्रव करते हैं भाई, दंगा फैलाते हैं, उपद्रव करते हैं, तो कहाँ पे दंगे की अलग परिभाषा है, उपद्रव की अलग है भाई। तो याद रखेंगे 146 के तहत तो उपद्रव करना भाई, और एक सौ उनसठ के तहत, धारा नंबर एक सौ उनसठ के तहत अगर आप दंगा करते हैं, दंगा करते हैं तो आपके ऊपर कौन सी धारा लगेगी भाई, IPC एक सौ उनसठ की धारा लगेगी भाई। ये सभी धाराएं किसकी हैं भाई, पुलिस की धाराएं हैं भाई, IPC की, इंडियन पेनल कोड। धारा नंबर एक सौ इकहत्तर कै भाई, देखिए अब आगे भी चुनाव से संबंधित है, चुनाव से संबंधित है।
भाई हरियाणा पंचायती राज अधिनियम में धारा नंबर एक सौ इकसठ से भाई चुनाव की प्रक्रिया, चुनाव से रिलेटेड नियमों की बात एक सौ बासठ से, चुनाव की बात कहाँ पे होती है एक सौ इकसठ, यहाँ पे क्या है एक सौ इकहत्तर भाई, यहाँ पे क्या है एक सौ इकहत्तर है। कैसे यानी कि कैसे लेके जय तक जितनी धाराएं हैं एक सौ इकहत्तर क, एक सौ इकहत्तर ख, एक सौ इकहत्तर ग, इस तरीके से जय तक जाना है भाई। तो इन सभी से रिलेटेड यानी कि चुनाव संबंधी अपराध है। अगर IPC में अगर IPC में अगर आपका क्वेश्चन आ जाए चुनाव संबंधी अपराध से रिलेटेड है, यानी कि चुनाव की जहां पे बात हो जाए तो आपको याद रखना है तो धारा एक सौ इकहत्तर होगी भाई। ऑप्शन में दे दिए जाए धारा नंबर एक सौ साठ, एक सौ इकहत्तर क, फिर इसके साथ एक सौ इक्यासी, एक सौ इक्यानवे, तो आपको एक ही धारा याद रखनी है चुनाव से संबंधित, धारा एक सौ इकहत्तर क से लेके जय तक भाई। ठीक है भाई, आगे की तरफ बढ़े भाई। अगर आप किसी सरकारी कर्मचारी या पुलिस को गलत सूचना देते हैं, आप फोन करके भाई किसी पुलिस को भाई गलत सूचना दे देते हैं कि यहाँ पे ये ये होने वाला है, लेकिन वो गलत साबित हो जाए तो आपके ऊपर क्या होगी, आपके ऊपर भी कार्रवाई होगी। कौन सी धारा के तहत, एक सौ सतहत्तर के तहत क्या है भाई, अगर आप पुलिस को गलत सूचना देते हैं तो आपको छः माह की सजा होगी भाई। कितने सजा हो सकती है, छः माह तक, तक लिखा हुआ है, एक महीने भी हो सकती है, दो भी हो सकती है, तीन हो सकती है, लेकिन मैक्सिमम छः महीने होगी भाई। इसके साथ में भाई हज़ार रुपये का जुर्माना भाई, हज़ार रुपये तक का जुर्माना आपके ऊपर लगाया जा सकता है। अपराध में दो ही चीज़ होती हैं, जब भी आपको दंड सुनाया जाता है या कहा जाता है आपको या तो सजा दी जाएगी या फिर आप जुर्माना दें या फिर दोनों। वो अपराध को संज्ञान में लिया जाता है कि अपराध कितना क्रूर है, यानी कि क्रूल है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, कि कितना भयानक है, उसके हिसाब से ही डिसाइड किया जाता है भाई। एक सौ छियासी की तरफ बढ़े तो सरकारी काम में बाधा डालना। अगर आप सरकारी काम में बाधा डालते हैं तो कौन सी धारा के तहत आपके ऊपर कार्रवाई होगी, धारा नंबर एक सौ छियासी। ये सभी इंपॉर्टेंट धाराएं हैं भाई, साथ साथ में अपनी कॉपी में लिख लें भाई, ठीक है, लिख लें भाई कॉपी में, कॉपी में लिखेंगे ठीक है। इसके साथ में भाई बाद में आपको नोट्स भी मिल जाएंगे इनके, कोई दिक्कत नहीं है, नोट्स बाद में मिलेंगे, अभी साथ साथ में पढ़ें भाई, एग्जाम के टाइम पे नोट्स मिलेंगे। धारा नंबर एक सौ छियासी सरकारी काम में बाधा डालना, तीन माह की सजा या फिर जुर्माना या फिर दोनों चीजें लगाई जा सकती है। जुर्माना कितना भाई, पाँच सौ रुपये का जुर्माना अगर आप सरकारी काम में बाधा डालते हैं तो कितने का भाई, पाँच सौ रुपये का। धारा नंबर दो सौ एक भाई सबूत मिटाना। अगर आप कोई अपराध करते हैं और उसके जितने भी रिलेटेड जो सबूत मिटाने की कोशिश करते हैं तो आपके ऊपर कौन सी धारा के तहत कार्रवाई होगी, धारा नंबर दो सौ एक में कि आपने सबूत मिटाए हैं तो उसकी बात कौन सी IPC की धारा में हुई है, धारा नंबर दो सौ एक में भाई। एक सौ इक्यानवे की और बात करते हैं, झूठा साक्ष्य देना भाई। आप झूठा साक्ष्य यानी कि भाई जो भी आप एविडेंस देते हैं वो झूठा दे देते हैं तो आपके लिए उसके लिए धारा कौन सी रखी गई है, धारा नंबर एक सौ इक्यानवे। इसके साथ में भाई धारा नंबर दो सौ सोलह, मान लिया कि भाई डाकू हैं, डाकू है, लुटेरे हैं, अगर आप उनको अपने घर में पनाह देते हैं, पुलिस छापा लगाती है, पुलिस को पता चले कि भाई ये डाकू और लुटेरे हैं भाई, तो आपके ऊपर भी कार्रवाई होगी। इसलिए भाई किसी भी डाकू या लुटेरे को भाई अपने घर में पनाह ना दें भाई। अगर देते हैं तो क्या होगा, कौन सी धारा लगेगी भाई, तो 216 धारा के तहत आपके ऊपर क्या की जाएगी, कार्रवाई की जाएगी। उम्मीद करते हैं एक सेक्शन में और इस सभी को कंप्लीट करेंगे। वैसे कराने को तो यह है कि कराने को हम डायरेक्ट यानी कि डायरेक्ट भी करा सकते थे कि भाई पढ़ाने के तरीके से इन सबको लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्या है कि ये सब चीज़ें बोर्ड पे लिखने से क्या हो जाता है, बिल्कुल क्लियरिटी हो जाती है। आप लोग इसका साथ में स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको ये फ़ायदा होता है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे एक पहले हुआ था, एक ये हुआ और एक स्क्रीनशॉट और लेंगे तो तीन स्क्रीनशॉट में आपका काम चल जाएगा। आपको रिवीजन करना चाहे तब कर सकते हैं भाई। ठीक है भाई, आगे की तरफ बढ़ते हैं भाई। आइए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं भाई धारा नंबर 231 और 32, यानी कि जाली सिक्के बनाना भाई, नकली नोट छापना यानी कि भी एक अपराध है भाई। कौन सी धारा के अंतर्गत भाई, तो धारा नंबर 231 और 32 के तहत अगर आप जाली सिक्के छापते हैं, अगर आप जाली सिक्के छापते हैं तो आपके ऊपर भाई कार्रवाई की जाएगी। क्या होगा, सात वर्ष की सजा भाई, बहुत ज्यादा सजा है भाई। जाली सिक्के छापने की सजा क्या है, सात वर्ष की सजा है, जुर्माना है या फिर दोनों हो सकते हैं भाई। ठीक है भाई, तो याद रखेंगे जाली सिक्कों से रिलेटेड भाई कौन सी धारा है, धारा नंबर 231 और 32 भाई। चुनाव संबंधी पूछा जाए एक सौ इकहत्तर कै से लेके जय तक भाई। धारा नंबर चौसठ भाई क्या है कि जुर्माना नहीं दोगे तो क्या हो जाएगा, जुर्माना नहीं दोगे तो क्या हो जाएगा भाई, आपको कारावास हो जाएगा। धारा नंबर अस्सी अस्सी में क्या हो जाएगा, विधिपूर्ण तरीके से अगर कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसके लिए आपको अपराधी नहीं माना जाएगा भाई। ठीक है भाई, धारा नंबर दो सौ चौसठ की तरफ बढ़े भाई। गलत तोल, देखिए सभी धाराएं हैं जो डेली डेली लाइफ में दुकानदार क्या करता है, दुकानदार भाई जब कोई भी सामान देता है तो नीचे चुंबक लगा देते हैं। पुराने टाइम में क्या होता था, आजकल तो ये दूसरे जो सिस्टम आ गए हैं इनमें तो कुछ गलती होगी तो हमें पता भी नहीं चलेगा भाई। पहले तो वो भाई जो भी आपका जो मापने का होता है उसके नीचे चुंबक लगा देते थे, सौ ग्राम की दो सौ ग्राम की, तो उससे भाई क्या करते थे, यानी कि गलत मापते थे भाई। अगर ऐसी केस में अगर पकड़े जाते हैं तो पकड़े जाते हैं तो धारा नंबर दो सौ चौसठ के तहत, तो चौसठ में क्या है, जुर्माना ना देने पर कारावास। दो सौ चौसठ में क्या है, गलत मापतोल के बाटों का अगर प्रयोग किया जाएगा तो एक वर्ष की सजा होगी, या फिर इसके साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है, या फिर इसके साथ में और क्या हो सकता है भाई, दोनों चीजें भी हो सकती हैं। कौन सी धारा के अंतर्गत है, धारा नंबर दो सौ चौसठ के अंतर्गत है। दो सौ बहत्तर, इन सभी धाराओं में केवल एक धारा सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, धारा नंबर दो सौ उन्यासी।
सभी धाराओं में सबसे इंपॉर्टेंट है धारा नंबर दो सौ उन्यासी भाई। दो सौ बहत्तर देख लेते हैं खाने पीने की चीज़ों में। अगर मान लिया कोई खाने पीने कोई फैक्ट्री है, खाने पीने की चीज़ों में भाई मिलावट कर रही है, आप उसकी शिकायत करते हैं, पुलिस वहाँ पे आती है, अपराधी को पकड़ती है, उसको कौन सी धारा के अंतर्गत भाई केस किया जाएगा या फिर जो भी सजा दी जाएगी, धारा नंबर दो सौ बहत्तर के तहत भाई। धारा नंबर दो सौ उन्यासी, आप सड़क के ऊपर ड्राइविंग कर रहे हैं, सार्वजनिक प्लेस के ऊपर भाई ड्राइविंग कर, कर रहे हैं, रैश ड्राइविंग कर रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड के साथ, या फिर आप जिस तरीके से भाई जो व्हीकल चलाते हैं उस तरीके से नहीं चला रहे, रैश ड्राइविंग कर रहे हैं, पुलिस को लगता है कि ये रैश ड्राइविंग है, यानी कि भाई उतावलापन में ड्राइविंग हो रही है, तो कौन सी धारा के तहत भाई उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी? IPC की धारा दो सौ उन्यासी के तहत। बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्राइविंग है, ड्राइविंग नहीं भाई धारा है, रैश ड्राइविंग। रैश ड्राइविंग मतलब होता है उतावलापन तरीके से जो ड्राइविंग होती है वो क्या होती है, धारा नंबर दो सौ उन्यासी के तहत। अगर आप भी ड्राइविंग करते हैं और उतावलापन तरीके से करते हैं किसी सार्वजनिक प्लेस के ऊपर, पुलिस आपको देख लेती है तो धारा तो आजकल तो चालान काट देते हैं भाई, लेकिन क्या है धारा नंबर दो सौ उन्यासी के तहत क्या होगा भाई, आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, सजा भी हो सकती है। सजा भी दी गई है भाई, देखिए छः महीने की सजा दी गई है। कितनी दी गई है? छः महीने की सजा। खाने पीने की चीज़ों में मिलावट करते हैं तो भी क्या है भाई, तो भी छः महीने की सज़ा, दोनों में छः छः महीने की सज़ा है, जुर्माना भी है या फिर दोनों है। दो सौ पिचानवे भाई धर्म से रिलेटेड है भाई। अगर आप किसी के किसी वर्ग के धर्म, कोई भी धर्म हो, अगर उसके किसी पवित्र स्थान को अपवित्र कर देते हैं या फिर इसके साथ में भाई धर्म का, किसी के धर्म का आप अपमान करते हैं, सब अपने अपने धर्म का पालन करें भाई, आप किसी के धर्म का भी अपमान नहीं कर सकते भाई। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ऊपर IPC की धारा दो सौ पिचानवे के तहत कार्रवाई की जाएगी भाई। क्या की जाएगी? कार्रवाई की जाएगी। और क्या है भाई, इसमें दो वर्ष की सजा हो सकती है आपको। अगर सजा होगी, जेल होगी, कितने वर्ष की होगी? दो वर्ष की होगी, जुर्माना भी लगाया जा सकता है, दोनों चीजें भी की जा सकती हैं। ध्यान रखें, धारा नंबर दो सौ पिचानवे धर्म से रिलेटेड भाई, रिलीजन से रिलेटेड है। धारा नंबर दो सौ छियानवे धार्मिक जमाव हो रखा है भाई, कोई फेस्टिवल आता है तो क्या होता है, हर जो रिलीजन के अलग अलग भाई क्या होते हैं, फेस्टिवल होते हैं, अगर वहां पे जमाव हो रखा है, अगर आप उसमें क्या करते हैं, विघ्न डालने का प्रयास करते हैं, पुलिस के को उसकी भाई शिकायत की जाती है, पुलिस आती है और फिर उसके ऊपर IPC की धारा दो सौ छियानवे के तहत यानी कि उसके ऊपर कार्रवाई की जाती है। जब पुलिस में नौकरी लगेंगे तो सभी धाराएं याद हो जाएंगी भाई, अभी तो एग्जाम के लिए याद रख रहे हैं, बाद में तो सब चीज़ें याद हो जाएंगी जब इन सभी इन सभी धाराओं से रिलेटेड ही आपका काम रहेगा कि भाई कैसा अपराध है और किसके तहत, कौन सी IPC के तहत इसको भाई रजिस्टर किया जाए या फिर इसको भाई कौन सी IPC की धारा में इस अपराध को डाला जाए भाई। ये सभी काम आप सभी का ही रहेगा भाई, ठीक है भाई। तो ये कंप्लीट हो गई भाई धारा नंबर दो सौ निन्यानवे।
तक, धारा नंबर 299 तक ये 20 से 25 धाराएं जो इंपॉर्टेंट थी वो हमने कराई हैं भाई। इनसे बाहर आने की बहुत कम संभावना है, ये बहुत अच्छे तरीके से चूज की गई हैं भाई। ठीक है भाई, अब अगली क्लास में धारा नंबर 300 से 300 यानी कि सतहत्तर तक करेंगे, 25 धाराएं वहाँ पे करेंगे भाई। उसके बाद आगे जो भी विवाह से संबंधित हैं या फिर चोरी से संबंधित हैं तो वो सभी धाराएं, यानी कि क्या होगा, एक क्लास में भाई हमने IPC के क्वेश्चन कराए हैं कि जो पहली क्लास है, दूसरी क्लास में हमने क्या कराया है भाई, अध्याय कराए हैं, तीसरी क्लास, तीसरी, चौथी और पांचवी क्लास में हम क्या करेंगे, IPC की धाराएं कंप्लीट कर देंगे, यानी कि IPC कंप्लीट हो जाएगा। फिर IPC सीआरपीसी का इतिहास करेंगे, इसके साथ में भाई फिर क्या है, एविडेंस एक्ट के ऊपर एक क्लास लेंगे, यानी कि मात्र छः से सात क्लास पढ़िए और फिर आपको IPC, सीआरपीसी, एविडेंस एक्ट कहीं से पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी भाई। उम्मीद करते हैं पूरी क्लास आपको, आपने पूरी क्लास देखी होगी। कमेंट करके ज़रूर बताएं भाई क्लास कैसी है, वीडियो कैसी लगी भाई। जो भी दोस्त नए आए हैं भाई, उनको क्या होता है कि जो दोस्त नए आते हैं उनको पता नहीं चलता कि भाई कहाँ पे आपको धाराएं अच्छे से पढ़ाई जा रही हैं। तो अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, इसके साथ में अपने दोस्तों को भी बताएंगे और हो सके तो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर भी करेंगे भाई। ठीक है भाई, अगली क्लास में मिलते हैं भाई। इसके साथ में हरियाणा जीके की क्लास भी चलेंगी, एडवांस मैथ से रिलेटेड क्लासेज रिकॉर्ड हो रही हैं, उनका कंटेंट बहुत जल्द आपको मिलेगा भाई, आपको बहुत पसंद आएगा क्योंकि बहुत ही एक्सपीरियंस टीचर्स हमारे साथ जुड़े हैं। आप उनकी क्लास देखेंगे तो अपने आप आपको पता चल जाएगा। डिसाइड आप लोगों को करना है, हमें नहीं करना भाई। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।